तो हम लोग आज स्टार्ट करेंगे क्या आइगन वैलू और आइगन वैलू तो आइगन वैलू तो आइगन वैलू है क्या आइगन वैलू किसको बोलता है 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 लो आप है लो पेरामिटर किस चीज का परामिटर उसके पहले कोच्छन आज़ा कि पेरामिटर क्या है जो भी है हो तो ठीक है मतलब वह एक अप्लिकेशन हो गया इंडिकल एक्योशन में भी पर एक्च्छली आइगन वैलू मतलब हाँ मतलब एक्योशन को जो सेडिस्पाय करें उसको हम बोलता है आइगन वैलू सिंपल है कि यह देखते हैं हम लोग मतलब अगर यसे समझने जाए कि आइगन वैल अच्छली है क्या क्या आइग्योशन को कैसे सेडिस्पाय कर रहे हैं तो उसमें सिम्पिन मानके चलो मैंने वेक्टर नेक मेर्क मानके चला जो मैंने मानके ले लिया 3102 यह मैट्रिक्रीक्स के ट्री और मेर prayer में वेक्टर ले रहा हूं सपोस एख बीडिन यह स्टेबर डेक्टर जैसे बेख्टर क्या होता है इसके लिए इसके लिए सपोस् Sब्ग прид случа कि यह पहें मान के चलो 10 तो यह मेरा यूँ अगर मेरा 10 है अगर इसको मैं इससे माल्टिपलाई करता हूं करें ईन्टु इवण तो क्या होगा मैं यह ए इव़ग्टरी कि बनेगा लगा तो यह टू ख्रॉस तु है तो इसका टांसकों मान के चलो तो वेक्टर इसमों में ले रहा हूँ, ठीक तो A1 क्या होगा, 3-1 मतलब यह सिंपल यह पोजिशन है, है ना, A1 क्या हो गया, 3-1, तो A1 कहां पर जाएगा, परका चलो यह 1 है, यह 2 है, यह 3 है, तो A1 मतलब जा रहा है, इस पोजिशन पर, सब्सक्र यह मेरा हो गया, A1 एक वेक्टर हुआ, सिंपल, जस्ट एक मैट्रिक्स का उसको माल्टिप्लाइ किया, यह 3-1 मुझे मिला, यह 1 पर जा रहा हूँ, सिमिलर होए मैं मैं यह E2 ले रहा हूँ, तो यह E2 क्या होगा, E2, क्या portion होगा, यह 0-2, E2 0-2 होगा न, मुटिप्लाइ करके देख लेने नहीं तो, यह E2 कहां पर जा रहा है, यह E2 मेरा 0, E2 क्या था, E2 मेरा यह था, 0-1, तो उसी लाइन पर है, तो यहां से एक चीज़ा मैं नोटिस कर सकते हो तुम लोग, कि E1 एक वेक्टर से ले रहा था, सेम मैट्रिक्स था मेरा, माल्टिप्लाइ किया, तो मुझे जो दूसरा वेक्टर मिला, वो क्या मिला, अलग एक लाइन पर मिला, उसको एक ठीटा एंगल करके उसको मुझे मिला, पर E2 को अगर मैं माल्टिप्लाइ कर रहा हूँ, तो मु यह और कोई vectors के लिए होगा कि यह भी हमें नहीं पता कि suppose मैं मानके चलो यह 1 1 एक वेक्टर ले रहा हूँ suppose a 1 1 एक वेक्टर में ले रहा हूँ यह मेरा 1 1 वेक्टर है suppose यहाँ पर जो भी मानके चलो a 1 1 एक वेक्टर है इसको multiply करो a 1 1 से a into 1 1 क्या होगा 3,3 यह actually 3 into 1 1 ठीक तो यह भी क्या कर रहे है 1 1 वेक्टर को भी stretch के अन्य में मदद कर रहे है यहाँ पर भी इसको भी मुझे क्या कर रहे है 3,3 पर ले जा रहे है ठीक यह ऐसा एक matrix है जो कुछ वेक्टर को stretching में मदद कर रहे है कुछ वेक्टर के लिए नहीं कर रहे हैं यहां से आइगन वेलू के एक्चुलिए कॉंसेप्ट आया है कि यह एक्स अगर ऐसा एक्वेशन को साटीस्पाइ करें यह एक्स इस इकल टू लैम्डा एक्स यह ऐसा एक ऑपारेटर जो एक्स कोई भी वेक्टर है मेरा यह पर वेक्टर साइन दे सकते हो यह लैम्डा इसकेलर है तो कोई वेक्टर का अगर सेम वेक्टर के उसको उनली स्टेशिंग पर ले जाए मेबी यह स्टेश की 2 से मल्टिप्लाई हो या हाप से मल्टिप्लाई हो लेंबडा कोई भी स्केलर हो रोमित स्डेशिन पर एसे मदद करते हैं ओई लेंडा को हम बोलते हैंwu कर यह जो एक्स मेरा है जिसफर те को अपरेट कर रहे है उसको हम बोलता हैं है ऐ देट दिख और यह सभी वेक्टर्स के लिए ट्रू नहीं है कुछी जिस वेक्टर्स के लिए यह true है यह equation satisfy होते हैं इसी को हम बोलते हैं आइगें वेलू एन आइगें वेक्टर्स जो क्याक्टर्स्ट्रीस equation है हमारा इसी equation से आते हैं जो क्याक्टर्स्ट्रीस मेरा equation बनता है इसको एक सब्सक्राइब में ले रहा हूं, इसका रूट सी में ले रहा हूं, अच्छली इस लेंड़ा आई है, आई कोई भी अगर जो मैट्रिक्स में लेना चाहता हूं, जीरो, तो हमारा characteristic equation क्या होता है? Characteristic equation कोई भी matrix अगर n cross n matrix है मेरे पास, कोई भी अगर मेरे पास n cross n matrix है, उसका characteristics polynomial बनता है this, that is determinant of a minus lambda i n, this is the characteristic polynomial, अगर इसका हम जीरो करेंगे तो हमें मिलेगा characteristic equations, तो यह हो गया characteristic polynomial actually, घगा है जगर क्वर यदिघरो टिवगाष, तो हमником 내 capable of a 5 तो हमेरे तो dużo सबता है, जीरोनrr तो हमें पास, एगर नाय दिक्हादिक्शन न Dumicaux का हमें, this is the characteristic equation and the root of the characteristic equation is the eigenvalue find करने का जो general तरीका है तो यह मेरा हो जाता है roots जाओ करता है तो यह जो रूट समरा बनेगा अब इसका determinant 0 है इसका determinant अगर 0 है तो यह जो equation मेरा देगा k-lambda n x equals to 0 अब जब इसका determinant 0 होता है तो हमारा system of equation का यह है जब यह determinant तो हमें x हमें सा एक non-zero at least मिलेगा जब इसका determinant 0 है जबकि यह at least भले बोल रहा है वो infinite number of solution हमें इसका मिलेगा यह आगर देखा जाएगा system of equation की तो पर इसमें infinite number of solutions है तो जो भी है हमें infinite number से हमें मतलब नहीं है पर हमें at least one non-zero x मिलेगा ही मिलेगा क्योंकि इसका determinant मेरा 0 है यह जो non-zero solution है हो ही मेरा eigenvector है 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 कर discourse है है कि अब कर दो कि यह मैं लिख नहीं रहो नॉर्मली जस्ट करने के लिए यह सब ऐसे तो कोई जुरूरत नहीं है क्योंकि यह सब जो डेफिनेशन वगर है वो तो जानते हो और कभी-कभी यह कोश्चन पूछा यहता है जो मैंने तुमको कॉर्डिनेर्स में दिखाया कि actually eigenvalue का meaning किया है eigenvalue मतलब कोई भी ऐसे एक operator होना चाहिए जो सेम बेक्टर को stretching में मदद करे कितना portion में stage हो रहा है उसको हम actually उस number को हम बोलते है eigenvalue जो vectors को कर रहे हैं वो हम बोलते है eigenvector और यह सिंपल यह सब तो simple definition है यह तुम पढ़े होंगे तो इसका जो roots है हाँ इसका जो solution है वो मेरा आइगें वेक्टर से और आइगें वेक्टर हमेचा नॉन जिरो होना चाहिए आइगें वेक्टर से यह solution जो भी है यह नॉन जिरो solution होना चाहिए तो यह simple मुद्दा हुआ कि आईगेन वेलू और आईगेन वेक्टर अब questions यह होता है कि यहाँ पे यह हो गया कि इसका solution infinite number of possible हो सकता है यह lambda के respect में यह मैं solution find कर रहा हूँ जो infinite number of solution possible है अब question यह है कि इसमें अगर दो में अलग-अलग आईगेन वेक्टर लेता हूँ तो उसके लिए क्या मुझे same आईगेन वेलू मिल सकते है एक आईगेन वेलू के लिए infinite number of आईगेन वेक्टर possible है तो अगर मेरे पास lambda है lambda मेरे पास एक आईगेन वेलू है इसके लिए मैं क्या मिल सकता है infinite number of eigenvectors possible है x1 करते करते x2 करते करते this is set of all eigenvectors यह set of all eigenvectors अब यह है कि इसका opposite में लेता हूँ मान के चलो कि एक eigenvectors मेंने लिया x1 x1 मेंने लिया इसके लिए मुझे क्या ऐसे eigenvalues मिल सकते हैं आइगन value था क्योंकि यह मैंने देखा इसका determinant 0 है by system of equations इंफाइनि नमबर और सॉलूशन पॉसिबल है एक solution है तो इंफाइनि नमबर और सॉलूशन है आप question यह है कि आगर मेरे पास एक vector है उसके लिए मुझे क्या infinite number और या कोई भी है more than 1 lambda 1, lambda 2, lambda 3 ऐसे मिल सकते हैं आइगन values opposite जैसे उसके opposite में ले रहा हूं बिल्कुल नहीं मिल सकता हैं क्योंकि यहां पर जो आइगन वेक्टर लेते हैं उसके लिए हमें हमें साथ unique eigenvalue मिलेगा तो यह possible नहीं है यह possible है कि एक eigenvalue के लिए हमें infinite number of eigenvectors मिल सकते हैं पर एक eigenvector अगर given है उसके लिए मुझे unique eigenvalue मिलेगा तो एक eigenvectors के लिए आइगेन वेलू जो होते हैं हमें साथ unique होना चाहिए आइगेन वेलू जो है वो unique होगा वो तो अलग हो गया वो तो set of number of set of all eigenvalues और फे matrix वो multiplicity हो सकता है same भी हो सकता है identity का सारे eigenvalues same कोई चीज़ अलग हो गया कोई एक particular eigenvector का दिया हो इसका eigenvalue तो तुम्हें यह simply देखना भी चाते हो कि suppose मानके चलो कि नहीं एक eigenvalue मतलब मुझे multiple eigenvalues मिल रहे है suppose एक same eigenvectors multiple eigenvalues मिल रहे है means यह x1 is equal to मुझे lambda 1 x1 भी मिल रहे है और यह x1 is equal to तो मुझे lambda 2 x1 भी मिल रहे है दोनों मुझे मिल रहे है कि दो eigenvalue से मिला दोनों को equal कर दो कि यह से मैं बोल सकता हूं कि lambda 1 x1 is equal to lambda 2 x1 एक side में अगर हम ले आते हैं lambda 1 minus lambda 2 x1 equals to 0 x1 हमें सा non-zero हम लेते हैं क्योंकि eigenvectors से non-zero terms होते हैं तो यह imply करेगा lambda 1 minus lambda 2 is equal to 0 this imply lambda 1 is equal to lambda 2 ऐसे easily दिखा सकते हो कि हमेसा जो eigenvalues होगे वो कोई एक particular eigenvector के लिए unique होगे correct इसके लिए important theorem है जो कभी-कभी ऐसे जो options होते हैं उसको options के लिए कभी-कभी काम पायाज़ते हैं वो एक हमिल्टन theorem वो बोल रहा है कि यह characteristic equation होते है characteristic equation मान लो कि suppose कोई lambda के form में होगा कोई भी n cross n matrix है तो lambda to the power n से होगा क्या something कोई भी coefficient हो c1 lambda to the power n minus 1 plus यही मेरा characteristic equation मनेगा कोई भी matrix भी equation को satisfy करते हैं इस matrix के लिए यह आएगे वेल होते है इसका order हमेसा क्या होगा इस जो polynomial होता है इसका order matrix का order से होना चाहिए का order जो है वो matrix के order के साथ equal होगा कि इसका order matrix का order सेम है यह जो polynomial है यह polynomial matrix भी इस polynomial को satisfy करते हैं इसको हम बोलते हैं केले हमिल्टन theorem केले हमिल्टन केले हमिल्टन theorem बोल रहे है कि कोई भी matrix उसका खुद का characteristic equation को भी satisfy करते हैं अब तब मैं बोलना चलो यह satisfies characteristic equation तो इसका apply क्या है actually satisfy तो कर रहा है कोई दिक्कत नहीं है कि कोई भी कोई भी जो characteristic equation है satisfy करते है matrix कोई problem नहीं है इसमें इसका application किया है तब इसकी काम के लिए हमिल्टन theorem है यह normally ऐसे theorem के तोर में है बर कभी-कभी use होते है use तब होगा जब matrix polynomial बगरा बनता है तब या उसका inverse बगरा कोई to the power मान लो कि कि suppose कभी-कभी form करने देते हैं कि एक question उस दिन में करवा था कि A inverse जो है को matrix का polynomial की तोर पे मैं लिख सकता हूं कि नहीं कि यह question उस दिन था जो CSI net में भी आये हुए है और यह था कि 4-4 option था तो उसमें देखना पूरेगा कि A inverse को मैं ऐसा question पूछा करता हूं कि उसका matrix का polynomial की तोर पे मैं लिख सकता हूं कि नहीं के टुदी बास आपोसे N-1 and so on ऐसे मैं लिख सकता हूं कि नहीं तो यह characteristic के लिए Hamilton theorem में इससे यह चीज़ कर सकते हो अगर तुमने characteristic equation find कर लिया तो characteristic equation से तुम direct उसको matrix को तुम्हारा something A to the power K आ गया तो तुम बोल सकते हो कि यह inverse A to the power K के form में भी लिख सकते हो अगर यहां पर identity भी आते हैं ऐसे तो तुम बोल सकते हो कि नहीं अगर identity exist करते हैं तो यह कभी भी A to the power K के form में नहीं लिख सकता इख ना यह matrix दिया कि 8 to the world 50 पूछा गया, तभी हम क्या करते हैं, कि हम कहले हमिल्टन थेरिम के यूज कर सकते हैं, जैसे मान के चलो कि तुम्हारा matrix equation इस टाइप से आ गया, तो a to the world 50 को इस टाइप से फार्म में लिखोगे, तो हो सकते हैं, कोई option correct हो, यह direct value find हो जाए, तो यह simple just expression के लिए inverse और a to the power something form a to the power k, यह सब use के लिए हमारा characteristic equation और k लिए हमिल्टन थेरिम का use होते हैं, बाकि जो तुम्हारा eigen value, eigen vectors find करने के लिए, वो अकर बड़े matrix होंगे, तो characteristic equation से find करना, या normally find करने के लिए कम ही देते हैं, इसका जो properties है, eigen values और eigen vectors का, वो हमारे लिए बहुत useful हैं, दो, दो अलग-अलग eigen values हैं, बताते हैं, बताते हैं उसको, बताते हैं उसको, ठीके चलो, तुम्हारा statement नहीं पहले मैं बताता हूँ, जिससे मान लो कि दो अगर, कोई भी एक एक से उसके लिए यूनिक मिलेगा तो, दो अगर बहलू हैं, तो इसका तो मैंने बोला कि कोई भी एक से उसके लिए यूनिक मिलेगा तो, इसके लिए यूनिक होगा, इसलिए तो मैंने सेट के यहां पर लिखा था, कि एक से इसके लिए ऐसा सेट तुम्हें मिल सकता है कि नहीं, जो प्रड़क नहीं है, है नहीं? है नहीं? दूसरा कुछ है तो बताओ वो जो जो सेट आफ ओल आइगन वेक्टर होते हैं, हाा, विथ आउसो दा आइगन वेक्टर, विथ आ जीरो वेक्टर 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 स्पेस फ्रम करता हैं, छिक हैं, नहीं हो सकता है, फिब्द हाँ, फिज़ड होतो मैं से फाइनीट फिद्ध होगा, फाइनीट फिद हतो अलग बात हो गया, और नॉर्मली इन जेनरल हम आर के उपर अगर कंसेरा करते हैं maximum cases में आ रहा हूँ सी है वह अल्वेश इन्फाइटिंग सेट है actually q infinite होते हैं infinite इसलिए होते हैं क्योंकि कोई भी आइगेन स्पेस है मेरे पास मतब जो आइगेन वेक्टर्स बनाते हैं सेटप वाल आइगेन वेक्टर्स वह सपोस्पोस मालो कि कोई एक element से जन्रेट होते हैं इसमें जो कोई भी मैं कॉंस्ट्राइट से माल्टिप्लाई करते हूं अब सी किया है सी मेरा आर के उपर है थिल के उपर है तो सी तो इनपानेट होगा तो यह भी सेट वी इनफानेट है कि नॉर्मल इंजेनरल के अगर यह यह फाइनेट है तो यह फाइनेट हो जाएगा कि अब कि कि एज़ए कुस्चन पता है कि अगें अगर कि तर्स्ट पाने नायगें नॉबार आफ आइगें वेक्टर्स एक आइगन वेलु कर रिस्पेक्ट नियुद्ध पर बायन गेकर तर में हुआ है और फिएकैंट पर पाइज के रस्पेक्ट में है एक सा कम ही होना चाहिए हैए हैं से काम्या इक्कवल हो सकते हैं तो कि अर्षी का म्हान लो कोई 2 कोई 2 है को जिल गया तो तो आदेश के बौलो संद एरब नमर रहो कर सकते हैं किसमें इसमें नंबर जो नंबर्स हैं वो इंफाइनिट नंबर्स है न तो इंफाइनिट से इसे काम होके भी दो-चार काम होके भी इंफाइनिटी रह जाते हूं कर कर है मार्ण यहां पे कम होके फाइनिट नहीं हो सकता हैं काम हो कि दो-चार बाइनिट होन कर था ड़ील्क होरहर कि फाइन नंबर के उपर या भी के ओपर वेली करें जो इनंफानेट पील्ड है इन्फानिन नंबर ओफ एलिमेंट सा एक्रणिक्ट का कम्बिनेशन इन फैन नंबर सो इसे में बनेगा वह फाइनेट नहीं हो सकता है तो एक अधा तो कंट्रीक्शन हो जाएगा कि थे तो कि अधा ओधार कि हार मेक्टिक्स के लिए हां आप है इस अब इसके लिए पॉसिबल आगे बादो हमेटिक्स करता है कि नहीं कैसे जैसे मैंने मानलों कि कोई रियल रियल फिल्ड में बोल दाओं हां जैसे मानलों कि कोई भी है ए माइनस लैम्डा आई 10 कर उसका डिटामेंट मेरा जीरो दे रहे हैं तो उसमें तो लैम्डा का तेक वैलू मुझे मिलेगा इक्वेशन का सॉलूजन तो मिलेगा भले और रियल में ना हो हां कम्प्लेक्स में हो हां आइगन वैलू जो है लैम वह दुष्रे फिल्में भी हो सकता है जो कोई प्रॉब्लम नहीं हां हेम नजै प्लू प्लू कर सकता है आइप वार व्यार ऑंगिंडा वारे दियों हम बोल सकते हैं। हाँ, नहीं, उस अगन बाद होगा हूँ, बिलकुल होगा। नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। कुछ भी हो सकते हूँ, मैं बोलत रहा हूँ, कोई हो सकते हैं, की एकसे स्क्वार मान लो की, सपोस्ट प्लास टू इस अगल तो जीरो आगया आई सकता है कोई प्रॉब्लम नहीं इसके लिए भी आगन वैलू जरूर मिलेगा हाँ कॉम्प्लेक्स में होगा हाँ आर में एक्जिस्स ना करें तो क्या हुआ आगन वैलू के लिए तो यह नहीं बोल रहे हैं कि उसी फील्ड में होना चाहिए ने तो ऐसा अगर होता कि सपोस्थ यह चीजे उसको आगन मेंटरम आगन वेलू बोलते ही नहीं एक थियोरेम का स्टेट्मेंट यह है वो तो स्टेट्मेंट आता ही नहीं कि ओल आगन वेलू जुँग और फिर रियल सिमेट्रिक मैट्रिक अगर ऐसा होता तो यह स्टेट्मेंट ही नहीं होता क्योंकि अगर सिमेट्रिक मैट्रिक नहीं है तो उसका आगन वेलू एक्जिस्ट हो भी सकता है अगर इसका मतलब यह हो जाता है कि हम हम उनली कंफिडेंस के सब कह साथे हैं कि सिमेट्रिक मैट्रिक का आगन मैट्रिक होता है हाँ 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 और आगन मैट्रिक हो एक्जिस्ट करते हैं वो रियल हो या कॉम्प्लेक्स हो उसमें कोई हमें मतलब नहीं पर ये स्टेट्मेंन में दिखाता हूं है अगर श्रीद में दिखाता हूं है पर ये स्टेट्में परता हूं इप दा ग्राउंद फिल्ड ओफ ए इस आर्ट्में परता हूं इप दा ग्राउंद फिल्ड ओफ एई तो इस पिल्ड प्रट्में फिल्ड ख्राउंद फिल्ड ख्राउंद फिल्ड थी तो आग्रिप्रीज ये इस सेंगें फिल्यूत् कि यहां कि काउना सब्सक्राइब काउन से पाउन का से इसे कैसे आइगें बैलू का डिलड का डिफिनेशन में यही जो मैं इसमें ना फिल्ड डिफाइन होता है ना कुछ भी डिफाइन होता है किसमें क्या उसमें क्या गर्वरी क्या है यह ना उसका एलगेविक इस्टेंशन भी नहीं है वो बेस फिल्ड उसका है जिसे आज सी होते हैं सी क्या है सी का आर का एक्स्टेंशन है एलगेविक एक्स्टेंशन है हाँ जीरो जीरो वन हाँ हाँ विल्कुल आइगन गर्टो बताएगे आइगा आइगा आइग माइनस है ठीक ना हाँ हाँ किस में हाँ हाँ ठीक इसका हाँ इसका आइगन वेस्ट का प्रेंशन होता है हाँ मुझे तो नहीं पता हाँ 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 देखो कहां पर है तो मैं तो नहीं पढ़ा हूँ मैं इसलिए बोल रहा हूँ तुम लोग देख लो कि कहीं पर ऐसा लिखा है कि नहीं मैं तो नहीं पढ़ा हूँ ऐसा पर मैं तो नहीं पढ़ा हूँ ऐसा अ अ अ अ अ अ अ अ अच्छा इसका आगे मिट्टर पूछ जो इसका मतलब एक भी जीरो इसका मतलब एक भी जीरो ना खुछे आप आफोड अलग चीज हो गया है अच्छेंशन पर अपने तो बात करें तो पूदा कौन से ड़ी प्रेंड से जा सकती है, हो पहेंगज एगा एगे पर छोड़न करेंगे लेम्डाशा रarna अपालल दो खीजिए तो पहले ना पहले के बाद, वो बात मुसरीक है, तो मैंटिस A है और आप उसके बार एंग कुछ नहीं कह रहे, तो उसकी आइगन मैलू, एक्सेंस दिल में चली जाए, तो कि इस मैंटिस के बार इंग कुछ रीखा, जिर रील है क्या है, वह है यह बता है, यहां पर क्या बत है, यहां पर की रील है क्या है, वह बता रहा है कि आगे मैंतिस के बता है, जाती है, बत-छी जाती है, बता मतला है, अगे बता है, और फोर्ट अलग सीज है, वो तो माल्टिपलिसिटी हो गया, कंसर की बात करता है, जो कमेंट है वह पाल के लिखा गया है आई कर दो आइगन वेक्टर्स के लिखा गया है पर मुझी तो इसमें सही में यह है मिझे में है कि इन वं मैंने पर सिक्टाइब कर और गाइड नहीं हैै आजए मेले कुछ भी जून हो यह करता है मैं मैं किस किरें मेरा कोश्चन नहीं है किसी में हो सकते हैं ist मैं तो फिल्ड का बात ही नहीं कर रहा हूं मैं इसे नॉर्माली बोल दाओं कि जैसे कोई भी एक मैट्रीक्स है वो तो मुझे पता है वो चीज मुझे पता है और उसको आइगन वैलू नहीं कहेंगे क्या ऐसा मेरा कोश्चन यहाँ पर यह है अ अच रियल फिल उतार है तो आगे मैंनू नहीं है तो अच नहीं कोई पर चीज मिद्युटिते है जिरो मनपनी सिरय नहीं है कि कावल लेंबडा माइन दुकम है जब कुछ नहीं कहा ले मैंने किसी प्रीड मेंबर है तो इस प्रीड पर्टिकलर आर कह दिया और लेंडा निकाल आया काम ले तो नहीं है किस जब दो सामने आजोते हैं किस दो क्लास की जब आप से निकाल जाओ किस दो कि अअगम करन कि अब आपने मैं इस पर आउन मैं है करें तो है तो हो की तो को सचेए तो यह थोड़ा कंफ्यूजिंग है मैं अभी ब्यूत मएं आपनाih सग्यों नहीं हूँ ऐसा क्योंगि मेरे एक्रोडीग आइगे हैं भी किसकी का भी क्योंच कर सकते हैं ह счき मैं इसमें देखा मैंने इसमें देखा मैंने अधियो येक अच्छलेड अच्छलेफ और सब्सक्राइचर था ये येक येार्वरा क्लिए जो भी है। अच्छलेफ, बिश में बात को ये।, ये तक shining डिश तर है कि मुझे नहीं लगता है। जो भी में सियोन नहीं हूं इसमें अब्यस्सी बात है जो स्टेज की भी बात कर रहा हूं वह तो ऐसे complex number पर स्टेज हो नहीं सकता रियल के उपर तो अब्यस्सी बात है अगर आगन भेट्टर की में बात हो आपे जाओं और इन जेनरल आगन भेलो अगर बोलूं तो मेरे अकॉडिंग तो सभी में एक्जिस्ट करते हैं ऐसा फिल्ट मेरा कोई भी हो इसा यह मेरे अकॉडिंग है जो भी है इसको एक बार कर लेंगे ठीक है इसको क्लारिफाइब करेंगे कि कि इसको अम यह करेंगे एक बार ठीक है क्रॉस्ट चेक कर लेंगे उसके बाद इसका इसका कंफर्मेशन करेंगे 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 यहां पर यह स्टेटमेंट भी साब साब लिखा गया है ठीक यहां पर लिखा है कि कोफिसेंट अफ्टी कार्टरसटेक से केशिएशन हर एलिमेंट्स अफ़ देफ फिल्ड यहां पर आफ्क यहां पर लिखा है कि अपर लूडस गोड़्यों गोड़ी ऑन्ट गोड़ी बोल रहें मेरे पास ऐसे ऐग्शिस्ट और मेरे अक्षिक मेरे अग्वेक्ट का जब मेंunta का और उसमें होगा Volt लेंमडा बिलोंग हो चाए अधार चाहिए इसको देखना पड़ेगा देखो ये चीजहें पर का सो में फ्क रहे हैं मौन इनकी नोलु है तो मेरे अकॉरिस में बोल लाँ हूँ है मैं वही चीज बोल राहूं लिए जब हम बात करेंगे तब हमें लैंभ्डा पिलोंग्ट रेके आगे का बढ़ेंगे इस लिए यह इस बूस्ट में यह चीजे इस पॉड़ सबस्क्राइब भड़ा रहे हैं है था इसमें ठीक है थोड़ा confusing है इसको देखते हैं ठीक है कुछ दो एक properties है जो आइगन values के लिए mainly है कि lambda अगर आइगन values होता है कोई यह भी metric रहे का हूँ में मेल्ट्रीक तो लेमडा इंवर्स आइगन मेलु होगा तो यह भी हो XV होता है तो इन similar fashion अगर lambda eigenvalue होता है A का, तो lambda to the power K b eigenvalue होगा A to the power K तो यह कुछ-कुछ properties हमें काम पर आ जाते हैं कभी-कभी eigenvalues का all summation अगा लेते हैं तो हमें मिलता है matrix का trace, trace of a matrix होता है, trace of a actually sum of all eigenvalues और determinant होता है product तो आप यहाँ आप यहाँ आप यहाँ आप यहाँ आप यहाँ आप यहाँ सिंपल सी बात है, अगर determinant मेरा 0 हो जाता है तो इसका मतलब product भी 0 होगा मतलब at least one 0 होना चाहिए तो अगर मेरा determinant 0 हो जाता है matrix का तो यह imply करेगा product भी all 0 है इस this imply कि there exists at least यह सिंपल properties हैं जो हमारे short short questions solve करने में काम आ जाते हैं कभी कभी और जो similar matrix होते हैं उसका भी eigen values से हम होते हैं similar matrix means यह जाए यह जाए जाए वही बोलो को हम नॉर्मली देखेंगे सार्च करके कि को भी ऐसे रियल है अगर matrix है तो उसका complex आइगें बलूर उसका नाम आइगें भी आई गी निए कि अद से बड़ी बात यह ना कि इसका जो है यह और पीए पी इंवर्ट तोनों सिमिलर होते हैं इन दोनों का आइएन वेलू सेम होगा कि यह कुछ-कुछ पोपर्टीस है है जो हमारा काम के आएगा अब हम फिर से आइगन वेलू और आइगन वेक्टर जो है उसमें चलते हैं कि उसमें कुछ-कुछ पोपर्टीस हैं आइगन वेलू और आइगन वेक्टर के लिए देखो अगर हमारे पास तीन अलग-अलग आइगन वेक्टर से तीन हो दो हो कोई भी सब्सक्राइब आइगन वेक्टर से इसके लिए तो डिफ्रेंट आइगन वेलू जेंग अप्टर से ताइगन वेक्टर से लिए, चाइगन वेलू तो डिफंक्या BLÅटीस हैं त다इगन वेलूज ंड़ आइगन। आगर दो द mêmes आइगन वेलूज जागन वेलूज बटीसित independent तो दोनों linearly independent होगी कभी भी सेम सेट में बिलोंग कर सकते हैं नहीं नहीं सब दू डिफेंट के लिए सेम्सेट में कभी बिलोंग नहीं करेगा यह दोनों का गाट टू डिफरेंट आइगन वेलूस होता है तो दोनों का कोर्सपोंडिंग टू डिफरेंट आइगन वेलूस होता है तो हमारा एक्सवानच टू जो होगा ऑलवेस लाए होगा यह ओनली एक्सवानच टू के लिए नहीं अगर हमारे पास एजन नंबर्स अफ है आइगन वेक्टरस है और इसके कोर्सपोंडिंग जो आइगन वेलूस वो अगर ओलाट डिस्टिंग्ट सभी अगर डिफ्रेंट है अब लेंडा 1 लेंडा 2 करते करते लेंडा एन अगर यह सभी के लिए एन मुझे आगें वेलूज मिलता है तो ओल एक्स वान एक्स ट्रेंगे लाइए यह बहुत ही काम का चीज़े हैं कि अगर हम डागोनलाइजबल पढ़ेंगे अभी डागोनलाइजबल में यह बहुत इंपोर्टेंट होते हैं कि अगर सारे मुझे एलाइ मिलते हैं है यह बहुत कामकी चीज़े हैं और यह इफ और इंपोर्टेंट है इसलिए अगर हमेरे सारे इसमें डिस्टिंग मिल जाएगा तो सारे हमेरा हो जाएगा जाएगा तो अगर यह डिस्टिंग्ट होगा नहीं जरूरी नहीं होगा मतलब दिस्टिंक्ट ही होगा झाल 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 वो चीज़तों मैंने बूली दिया कि पकार रियल स्मेट्रिक मैक्ट्रिस होते हैं तो यह इंप्लाई करेगा ओल आगा लुसा रिया हाँ आप यहां पर और एक क्वेश्चन है रियल क्यूसिवेटी होगा तो हाँ आप कंप्लेक्स आया ना अगर रियल क्यूसिवेट्रिक मैक्ट्रिक होता है तो आगेन वैलूस मेरा होता है जीरो और कंप्लेक्स तो अब तो आगया कंप्लेक्स तो यहां पर यह स्टेट्मेंट भी है यह थियूरेम भी है बिलकुल आगेन मैंनों कुछ भी हो सकते आगेन देट्र बात होगी तो अब तुम्हारे लैंडा बिलोंग्स तो यह मानके चलना पड़ेगा नहीं तो नहीं चलते कोई मैट्री जाएगर नहीं है तो हां क्यों नहीं करेगा हां बिलकुल मिलेगा यही तो है तुम्हें सिंपल माननों है 1110 ताइगर नहीं है ताइगर नहीं है तुम्हारे आगेन मैंनों 11 हम आएगर नहीं है तुम्हारे नहीं है इसका तो यह है कुछ कुछ कोश्चन्स करते हैं पहले इसका डेफिनिशन्स पहले बता देता हूं मैं अगर कुछ पूटा तो इसका डाइगोनलाइजर्ट को इसको डायगनला गद कप कहते है tą एक मैट्रिक्स कोई-भी मैट्रिक्स है मानलों ब्रॉठ मैट्रिक्स आ इन फ्रोज है इसको डायागनल कप कहते है simplex form simplest form मतलब क्या कैसा simplest form अगर कोई बोलेगा कि मेरे लिए ये बी मेरे लिए ये बी simple है मेरे लिए ये बी simple है ऐसा बोला तो सादी बने जरूरी नहीं नहीं पर जो पार्टी जाएगा सिंपर पार्टी जाएगा सिंपर पार्म मता पॉँदी सिंपर आई कि आप अज़ी आधा अधिक फिर अधिक नुट जाएं को और जो कि अधिए उल्ट वह भी डियागोनल मेटीस के साथ सिमिलर होना चाहिए डियागोनल मैटीस के समिलर मेंद ऐसा हमें मिलना चाहिए की ती ये पी निएंबर्स और इफ इंबर्स कोई थी ओना चाहिए जो ड्यागोण इंट मैट्स होत gevज लोगा वह एक्शुली आइज बेलूरो सुझ हम आफ़ी गायों की सीमिलार मैठ्स को हंने अभी चिखिया है सीमिलार मैठर्स का आई रमाल्व सिं fact सकते हैं कोई भी similar matrix होता है आगर तो similar matrix को ऐसे लिख रहे हो कि सबस्क्राइब लिखके चलो कि यह P inverse ऐसे लिखते हो तो यह B और A similar opposite भी true है कि opposite में यह भी बोल सकता हो ना कि सबस्क्राइब कोई भी ऐसे Q हो जाएगा P inverse लेलो उसको Q is equal to P inverse कि तो यहां पर तो P A से भी यहां पर तो देयर एक्षिस से non-singular matrix होता है similar के लिए देयर एक्षिस से non-singular matrix होता है तो देयर एक्षिस मतलब क्या कोई भी ऐसे से exist होना चाहिए P A P inverse P inverse A P equal होगा कि नहीं होगा हाँ इक्षिस नहीं भी हो सकता है हाँ बनाएगा तो सेम उसमें कोई दिक्कत नहीं है बनाएगा तो सेम हाँ तो इक्षिस वाल हो गया हाँ इसमें डाइगनल में डाइगनलाइजबल के देफिनेशन ऐसा है कि ऐसा एक सिमिलर मैट्रिक्स मिलना चाहिए कोई भी ऐसे डाइगनल मैट्रिक्स के साथ है हमेरो प्सक्राइग प्सक्राइग दी तहां पर इस इस पर्म में पर देखना पड़ेगा की चुक जो बोल्ड़ों कि पी एप इसको मैं लिग सकता हो कि नहीं ती एप इसकोल होंगे की नहीं आई हाँ है है यह वहां पर यह पी का का फॉर्म चेंज हो जाता है है प्रेश्य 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 प्रेश यह इक्वल नहीं होगी बतार दी के सिमिलर होगी दूसरा कि वहीं पी इंबर्सा माल्टिप्लाइ करो तो पी यह पीडी इंबर्सासे आएगा तो इस पर सिमिलर कि यह यह हो जाएगा डी का इलिमेंट्स ही एक्चुली मेरा है आगन भैलिट्स ही के सारे डाइगनल इलिमेंट्स ही मेरा है आगन भैलिट्स अब एक मैट्रिक जाइगनलाइजबल कभ होगा पुस्चिन यह इंपोर्टेंस होता है कि एक मैट्रिक जाइगनलाइजबल कभ होगा जाइगनलाइजबल का काफी कंडिशन से हैं पतलब है है इसमें डाइगनलाइजबली में चीज़े एक्सविल्ए कि इसमें आइगन वलूस आइगन वेट्रस पर नॉर्माल ऐसे नहीं पूछते है है जो कि अ है कि अ है को दिखेंगे फिरसे रिपीट कर देंगे दिख्कत होगा तो अच्वावर्ण यान अगी दिन में? हाई दो किया हो? अब धार थे? रूल से खाल? खाल, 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 की ते खाल, की शिटर? खाल, की शिटर? वारे खाल, की शिटर? सब्सक्राइब तो इसमें तो यह होगा है जो मैं बोले लिए पर अब बेक्टर होगा तो उसमें आइगन वेलू बिलॉंग सो सेम फिल होना ही जाईए नॉर्माली मैंटी सूपर डिपेंड होता है इसे हैं इसे हैं इसे हैं इसे हैं इसे हैं कि तो नहीं हैं अधैं अधैन ग्रिप का और अधैन वेलू अ मुझा अधैन वाली को और आइगन वेलू ए ना विफन ऐसे नहींै और है आइडेंटिटी में जिराल आइगनलाइज वलाए और आइगन नहीं है कि अधारे कॉलम है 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 आज ए आज बेलुस्क्रिटर जितने भी आईगन वेक्टर से पूसा बेलाएं प्र कंडिशन तब होता है जब ऑल ऑल दा आइगन फेक्टर था रेल तो आइगन वह रिलेटट है हार एक अगर आज़र है एक अगर अगर अजह है को सब्सक्राइब इंडिपेंडेंड आइगन वेक्टर मिलने चाहिए not आइगन वेलू आइगन वेलू के लिए if and only condition नहीं है तो यह अगर एन क्रोस एन मैट्रिक्स है हमारे पास क्या होना चाहिए कि आइए ना ना डिस्टिंट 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 बोला था ना कि i1 राय consent भी नहीं हो पहाँ आप है कि i1 वोलें डिस्टिंट हो गया थो आइगन वेक्टर्स तो मेरा तर क्थे भी इस्टिंट गी और आज कि दिस्टिंट डिस्टिंट होई मैं बोलो if and only condition नहीं जो होगा जब मेरा एंट डिस्टिंग्ट आगें वेक्टर मिलता है कि एंट डिस्टिंग्ट नहीं अगर सारे मेरा यह होते हैं कि कि अगर सब्सक्राइब यह इंपलाइब कर देता है एक्चोली कि अशले जो है एंट- इलाइब यह आइगें वेक्टर्स यह इंपलाइब कर देगा इंट- आइगें वेक्टर्स और यह imply करेगा कि एस डाइग और इसका कॉनवार्स पूर्ड नहीं है पर एक्जमपल आइंटिटीड मेट्रिक तो यह ध्यान पर रखना है कॉनवर्स नट फूर्ड है का पर दिए फैरे ऐस पॉर्पार्टी सी चेक करना है एकदम में आप रुम्हार आजन वैलू फाइंड को ना आईगन वेक्टर करना है ना कुछ करना है होते हैं से जो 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 थिरम से इसको कैसे किया जाए करके हमें सरा ना थेते हैं यॉसे फाइंड करना पॉसिबिल नहीं होता है कर लोगे तो और अच्छी बात है अगर पॉसिबल है तो थीक है बाकी जो है कोश्चेंस बगार आप नेग्जिंग करेंगे और भी कुछ-कुछ परटीस है डाइग लाइज अब का वी आम नेग्जिए निफे डिस्कस करें तक लाइज वल्क परटीस है जैसे यह जिए यह स्मेट्रिक मेक्रिक्स होगा अबर तो अल्वेश डिगणालज़जबल और अल्वेश ओड़ोगोनली डियागोनलाज़जबल व्यशिए बीक्सक्राइजी इसक्लास में दिसक्स करेंगे प्रणाने वाले गम नहीं है तुन्हों प्रणाने वाले गम नहीं था कि आप तो बढ़ गया है कि मंगाय तो मिलने है कि आप में तो बहुत हुआ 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 पुरा बढ़ गया तो मुझे जिन्दा लग रहा है लिगने से जादा इससे बढ़ रहा है इसको धुलाने से नहीं होगा एक हाँ वह होगा ना तुम लोग भी थोड़ा देखना बाकी जो भी है कोशन से बढ़ डिसकस करें को और कुछ परटीस करेंगे अल है है बढ़ है है झाल है प्ले कर Вам भी यह कोशन खुलाने तुम्ले करता है क्दोटीर कोशनług खुदी में मुझें झाल कि बढ़ में घंगी है क्दैजम